Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना दिन के तीन बजे MPPSC मेंस के लिए एक सीरीज स्टार्ट हुई है जो मैंने स्टार्ट की हुई है, और इसमें हम लोग बहुत अलग-अलग मेंस के टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। हमने हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बुंदेलास को कवर किया था, अभी हम बुंदेलखंड का आर्ट एंड कल्चर कवर कर रहे हैं। और बुंदेलखंड के आर्ट एंड कल्चर में हम लोग क्या-क्या पढ़ चुके हैं, तो बुंदेलखंड के आर्ट एंड कल्चर में हमने बुंदेलखंड के फेस्टिवल्स को कवर कर लिया है। बुंदेलखंड के फेस्टिवल्स के बाद हमने लास्ट लेक्चर में बहुत सारी चीज़ें देखी थी जो इनके डांस से रिलेटेड थी, तो जो लोक नृत्य कहलाता है, जो फोक डांस कहलाता है, उन दो चीज़ों को हम कवर कर चुके हैं अभी तक। तो अभी तक के सेशंस में ये जो चीज़ें मैंने पढ़ाई हुई हैं, इनमें आपने क्या देख लिए हैं, फेस्टिवल्स देख लिए, लोक उत्सव, इसके अलावा डांस देख लिए, फोक डांस, लोक नृत्य। आज क्या देखने वाले हैं, तो आज हम लोग जो है बात करेंगे किसके बारे में, तो आज हम फोक सॉन्ग्स के बारे में बात करेंगे। सॉन्ग्स मतलब यहाँ का लोक गायन, इसके अलावा ड्रामा जिसको नाट्य कहा जाता है ये भी, और एक और चीज़ पढ़ लेंगे आज हम, इन यहाँ की चित्रकला। तो बेसिकली मेजर मेजर पोर्शन आज सारे पढ़ लेंगे, जिनमें इनकी जो पेंटिंग्स होती हैं उनको देख लेंगे। इसके अलावा आपका सॉन्ग्स, ड्रामा, डांस, फेस्टिवल्स ये ऑलरेडी हो चुके हैं, और बुंदेलास के बारे में मैंने पॉलिटिकल हिस्ट्री भी इनकी कवर कर दी है। तो बहुत सारी चीज़ें इससे कोरिलेटेड है। गुड आफ्टरनून एवरीवन, जितने लोग जुड़ रहे हैं मेरे साथ। तो आज हम इन चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और एट द एंड तक इनको याद करने की कोशिश करेंगे। जैसे हमने फेस्टिवल्स पढ़े, मंथ्स के नेम्स देखे, इसके अलावा डांस देखा, कल बहुत सारे डांस पढ़े थे, तो वैसे ही आज उन चीज़ों को भी हम लोग कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे ताकि इन पर आसानी से कमांड हो सके। कोई भी तरह से क्वेश्चन आए तो हम आसानी से उसको प्रीलिम्स में भी और मेन्स में भी दोनों चीज़ों को जो है अटेम्प्ट कर सकें। तो शुरू करेंगे आज का सेशन, और किसके बारे में करेंगे, तो folk song and drama of Bundelkhand. तो बुंदेलखंड के बारे में स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा आंसर राइटिंग जो भी इस क्वेश्चन की दी जाएगी वो आपको कहाँ लिखकर भेजनी है, तो आपको मेल आईडी ये है, इस मेल आईडी पर मेल करना है आपको। इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ मैं रोजाना जो है अपलोड कर देता हूँ टेलीग्राम ग्रुप पे, वहाँ से आप उसको अपलोड कर सकते हैं। गुड आफ्टरनून जितने भी बच्चे जुड़ रहे हैं, तो ध्यान से देखेंगे आखिरी तक, बहुत सारी चीज़ें आज भी नई नई पता चलेंगी आपको। और इस चीज़ को भी उसी तरीके से पढ़ना है जिस तरीके से हमारा पूरा का पूरा अगर इलेवन मार्कर भी आ जाए, eleven marker art and culture of Bundelkhand पे आ जाए, तो हम उसके फेस्टिवल्स बता सके, हम वहाँ के डांस बता सके, वहाँ हम जो भी सॉन्ग्स गाए जाते हैं, गायन जो होता है उस पर फोकस कर सके। साथ साथ वहाँ के जो भी चित्रकला होती है या फिर आपकी नाट्य कला होती है, इन सारी चीज़ों को आप वहाँ पे बता सकते हैं। तो इस तरीके से हम इस चीज़ को कवर करेंगे। तो देखेंगे बुंदेलखंड का रीज़न अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, इतनी क्लासेस में बुंदेलखंड के ऊपर ले चुका हूँ कि आपको बुंदेलखंड का एक एक डिस्ट्रिक्ट याद हो गया होगा कि दतिया भी है, पन्ना भी है, छतरपुर भी है, आपका सागर भी है, दमोह भी है, पन्ना भी है, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, ये सारी चीज़ें, और यूपी वाला रीजन भी आ जाता है। तो ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स कहाँ के हो गए? बुंदेलखंड के हो गए। और आज हम सबसे पहले क्या शुरुआत करेंगे, तो हम लोग गायन से शुरुआत करेंगे। तो लोक गायन, लोक गायन मतलब फोक सॉन्ग्स ऑफ बुंदेलखंड। तो बुंदेलखंड में कौन-कौन से गायन होते हैं इस पर अच्छे से नज़र डालेंगे और इन पर आसानी से कमांड कर लेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं बुंदेलखंड में, उस चीज़ पर हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं कि भाई किस किस चीज़ से ये जुड़ा हुआ है। तो शुरू करते हैं आज का सेशन, जिसमें सबसे पहला है आल्हा गायन। तो भाई आल्हा गायन क्या होता है? तो आल्हा गायन हम देखेंगे तो बुंदेलखंड में, बुंदेलखंड में बताया जाता है एक वंश हुआ जिसको बोला जाता है चंदेल वंश, चंदेल डायनेस्टी। इन चंदेलों को बताया जाता है, इन चंदेलों में एक राजा हुए जिनका नाम क्या था? परमार्दी देव चंदेल। परमार्दी देव चंदेल के दो सेनापति थे, सामंत भी कहे जाते हैं, जिनमें कौन थे? एक था आल्हा और दूसरा था उदल। ये आल्हा और उदल परमार्दी देव चंदेल के लिए जो है बहुत सारी जगह पर युद्ध भी लड़ने गए थे। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो सिरसागढ़ के युद्ध में हुई थी 1182 में। ये हमने डिस्कस भी किया था पहले कि 1182 में चंदेलों को पृथ्वीराज सिंह चौहान ने हराया था। तो चौहानों और चंदेलों के बीच युद्ध हुआ था जिसमें परदा, परमार्दी देव, परमार्दी देव चंदेल जो थे वो हार गए थे और इसमें इनके दोनों सेनापति जो थे, क्या क्या नाम था, आल्हा और उदल, इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये जो थे आल्हा गायन में अगर हम बात करें तो जो परमार्दी देव चंदेल थे, इनकी कोर्ट में एक पोएट हुआ करते थे, एक राजकवि हुआ करते थे जिनका नाम था जगनिक। जगनिक की बात करें तो जगनिक ने बहुत सारी किताबें लिखी। तो इसमें जो है परमाल रासो लिखा है किसके ऊपर, तो परमाल रासो लिखा है परमार्दी देव चंदेल के ऊपर। आप जब ये पढ़ेंगे तो मिलेगा कि जगनिक की किताबों में एक किताब है कौन सी, परमाल रासो। जैसे पृथ्वीराज रासो चंदर बरदाई ने लिखी थी, वैसे ही परमाल रासो किसने लिखी है, जगनिक ने लिखी है। और जगनिक ने ही एक और जो है आल्हा के ऊपर एक आल्हा खंड लिखा है।
क्या लिखा है? आल्हा खंड। तो जो आल्हा खंड है वो किसके द्वारा लिखा गया है? जगनिक के द्वारा। और आल्हा और उदल काफी जो है प्रसिद्ध है कौन वाले, किस वाले क्षेत्र में, तो ये बुंदेलखंड में भी है, थोड़ा सा बघेलखंड वाले क्षेत्र में भी ये दोनों काफी फेमस रहते हैं। वहां पे इन्हीं के द्वारा जो आल्हा खंड लिखा गया है, इन्हीं आल्हा खंड में बावन खंड है, इन बावन खंडों में से कई तरह के गायन किए जाते हैं। बताया जाता है कि जो मैहर का माँ शारदा का मंदिर है त्रिकुटा पर्वत पर, वहाँ आज भी ये लोग आते हैं, दर्शन करते हैं, तो ऐसी मान्यता है वहाँ पर। तो इनके लिए जो है वहाँ के लोकगीत बहुत प्रसिद्ध हैं, जिसको कौन सा गायन कहा जाता है, तो आल्हा गायन कहा जाता है। तो बुंदेलखंड में भी, और मैं बता रहा हूँ कुछ भाग बघेलखंड में भी, तो वहां पर भी ये मान्यता ज्यादा चलती है। तो आल्हा गायन बुंदेलखंड का एक बहुत प्रसिद्ध गायन है, जो परमार्दी देव चंदेल के ही सामंत या सेनापतियों में आल्हा उदल में से आल्हा के लिए गाए जाते हैं। और जो किसने लिखे हैं, तो जगनिक नाम के कवि हुआ करते थे इनकी कोर्ट में, जिन्होंने परमार्दी देव चंदेल के ऊपर ही जो किताब लिखी वो परमाल रासो लिखी। और आल्हा खंड में जो बावन खंडों में ये जो आल्हा के जीवन को दर्शाया गया है, तो उन्हीं को गीत के माध्यम से, जैसे कई लोगों के जीवन को गीतों के माध्यम से जब गाया जाता है तो वो उस तरह का गायन प्रसिद्ध हो जाता है। तो इस तरह के गायन को हम क्या बोलते हैं, आल्हा गायन कहते हैं। किसके लिए है? आल्हा के लिए प्रसिद्ध है। गुड आफ्टरनून आकाश, कल्पना, एक के जो भी जितने भी लोग हैं बहुत अच्छे से देखिए। तो समझ में आया ये पहला गायन क्या है, तो ये पहला गायन आल्हा से जुड़ा हुआ है। और आल्हा का नाम आएगा तो याद रखेंगे परमार्दी देव चंदेल। चंदेलों को मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें इनको वापस से हम बहुत सारी चीज़ें देखेंगे कि भाई कौन कौन से शासक हुए। परमार मतलब चंदेल वंश भी बहुत एक विशाल वंश है जो बहुत ही लंबा चलेगा। ये गुर्जर प्रतिहार वंश हुआ करता था और गुर्जर प्रतिहार वंशों के सामंत थे, जिसमें नन्नुक हुए, नन्नुक के बाद वाकपति हैं, जय शक्ति है, विजय शक्ति, राहिल हुआ, राहिल के बाद हर्षदेव हैं, हर्षदेव के बाद यशोवर्मन, यशोवर्मन के बाद धंगदेव, गंडदेव, विद्याधर, विद्याधर के बाद जो है आगे चलकर होते हैं परमार्दी देव चंदेल। और इन्हीं में आगे चलकर कीरत सिंह चंदेल का नाम मैंने बताया था जब मैंने आपको जो है कालिंजर का युद्ध बताया था। तो मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए, मैंने आपको कालिंजर का युद्ध अभी हाल ही में पढ़ाया था, तो कालिंजर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था और किस किस के बीच में लड़ा गया था, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। Battle of Kalinjar was fought between whom and at what time, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो पहला गायन समझ में आ गया होगा कौन सा गायन है, ये आल्हा गायन है। बढ़ते हैं दूसरे गायन पर। तो दूसरा गायन कहलाता है भोला गीत। इसको भोला गीत या बाम्बुलिया भी कहा जाता है। इसका एक और नाम है, इसको कहा जाता है लमटेरा, तो इसको लमटेरा गायन भी कहा जाता है। तो ये भोला गीत जो है वो किसको समर्पित है, तो लमटेरा नाम आ जाए, भोला गीत आ जाए या बाम्बुलिया आ जाए, ये सारे नाम जो हैं एक ही गीत के हैं, बाम्बुलिया। और ये किसको समर्पित है, तो भगवान शिव को भोलेनाथ भी कहा जाता है। तो ये भगवान शिव के लिए जो समर्पित गायन है बुंदेलखंड के क्षेत्र में, और विशेष तौर पर भगवान शिव की पूजा कब होती है, तो सावन के महीने में होती है।
सावन मतलब श्रावण का महीना जो होता है उसमें होती है। ये मैंने बताया भी था, इसमें बहुत सारे त्यौहार मनाते हैं हम लोग, जैसे रक्षाबंधन का त्यौहार जो होता है वो हम कम मनाते हैं तो श्रावण में मनाते हैं। तो ये जो चीज़ है वो आपकी सावन के अंदर भगवान शिव को समर्पित जो गायन है उसको कौन सा गायन कहा जाता है? भोला गायन कहा जाता है। तो भोला गीत भगवान भोलेनाथ, भगवान शिव, भगवान जो है <clears throat> अलग अलग नाम है भगवान शिव के, शिव भी कहा जाता है, शंकर भी कहा जाता है, इसके अलावा भोलेनाथ भी कहा जाता है। तो ये जो है भगवान शिव को समर्पित कौन सा गायन है बुंदेलखंड का? तो बहुत ही फेमस गायन बुंदेलखंड का है, जिसको आप किस नाम से याद रखेंगे? बाम्बुलिया गीत या भोला गीत या लमटेरा गीत। हाँ, कीरत वीर वीर भानु बघेल, मधुकर शाह, दलपत शाह, दलपत शाह थोड़ी थे, कीरत सिंह चंदेल हुआ करते थे, वीर भानु बघेल हुआ करते थे और मधुकर शाह जो है बुंदेला हुआ करते थे, और शेर शाह सूरी से लड़ा गया था युद्ध 1545 में। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ तक बात चीज़ें समझने आ रही हैं। और जो बच्चे मुझे आ, कमेंट्स में बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखते हैं उनके आंसर्स नहीं मिल रहे मुझे। ब-, जो बच्चों के आंसर्स मिल रहे हैं वो एकदम उनके कमेंट्स नहीं आते हैं मुझे। अच्छी बात है, कमेंट्स करना कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी चीज़ नहीं है, लेकिन जो लोग एक्टिव हैं उनसे जो भी आप सेशन में पढ़िए आंसर राइट करके आप लोग भेजिए। मेरे पास बहुत सारे आंसर्स आते हैं और मुझे नाम से सारे बच्चे अब तो मैं पहचानने लगा हूँ। तो जो बच्चे कमेंट्स में एक्टिव हैं उनके आंसर्स मुझे एक्सपेक्टेड होने चाहिए। तो आज के बाद जो भी है, जैसे कई बच्चों ने मुझे पुराने आंसर्स भी लिखकर भेजे हैं जो मैंने पहले सेशन में दिए हैं या सेकंड सेशन में दिए हैं, मैं उनको भी चेक कर रहा हूँ। तो आप लोग सभी लोग आंसर राइट करिए। मेंस के थ्रू जो है हम प्रीलिम्स को भी अच्छा स्ट्रॉन्ग बना लेंगे और मेंस को भी बनाएंगे। तो ये सीरीज़ जो है सभी के लिए काफ़ी जो है ज़रूर, मतलब बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होगी अगर आप इसको थोड़ा सा डेडिकेटेड होकर चीज़ें करिए। तो याद रखेंगे भोला गीत किसके लिए? भगवान शंकर के लिए समर्पित है, सावन के महीने में गाया जाता है और इसको लमटेरा और बाम्बुलिया भी कहा जाता है। पहला जो गीत है उसको आल्हा गायन बुंदेलखंड में आल्हा के लिए गाया जाता है। जगनिक ने आल्हा खंड लिखा था, 52 खंडों में ये लिखा गया है। फिर बढ़ते हैं अगले गायन के ऊपर, फाग गीत। अब देखिए फाग गीत अगर आप बुंदेलखंड पढ़ रहे हैं तो बुंदेलखंड में भी आएगा, बघेलखंड में भी आएगा, निमाड़ में भी आएगा, मालवा में भी आएगा। तो एक 12वां महीना है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से जिसका नाम क्या है? फाल्गुन है। तो जो फागुन है या फाल्गुन है, इसमें गाया जाने वाला जो गीत है उसको फाग बोल देते हैं। और फाग कब गाई जाती है? तो होली के अवसर पर गाई जाती है। तो होली में जो गीत गाए जाते हैं वो आपके कौन से होते हैं? फाग गायन होता है। तो फाग गायन एक ऐसा गायन है जो आपको हर क्षेत्र में मिलेगा, बघेलखंड में भी मिलेगा, बुंदेलखंड में भी मिलेगा, निमाड़ में भी मिलेगा, सारी जगहों पे ये मिलेगा।
कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग फोटो ले लीजिए। देखो मेरे पास सारे बच्चों के जो आते हैं वो ऐसा नहीं है कि कुछ अलग से डिवाइस है, जो भी आंसर जहां लिखा है उसको एक फोटो लिखो, मेल आईडी पर आप सेंड कर दो, जो भी उसमें चेंजेस होंगे हम उस पर बात कर लेंगे, है ना। तो लिखो, बिल्कुल लिखो, आप लोगों को फायदा जरूर होगा। आप लिखकर थोड़ा सा आप टेन डेज इस चीज को प्रैक्टिस करके देखो, टेन डेज में आपको लगता है कि आपका कोई इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा, आप छोड़ दीजिएगा आंसर, लेकिन ये दस दिन आप ईमानदारी से करके देखो, आपको बिल्कुल बहुत सारी चीजें देखने मिलेंगी। तो देखिए बुंदेलखंड, बघेलखंड और निमाड़ या कोई भी क्षेत्र में आ जाए फाग गायन तो कब होता है? फागुन के मंथ में होता है। फागुन का मंथ मैं आपको बता ही चुका हूँ, बारहवां मंथ होता है फागुन का, जब हम होली मनाते हैं, रंग पंचमी मनाते हैं, ये सारे त्यौहार उसी महीने होते हैं। तो उस समय जो गाया जाता है उसको फाग गायन कहा जाता है। इसके बाद देखिए अगला गायन है बेराइटा गायन। बेराइटा गायन जो होता है रामायण और महाभारत से जुड़ा हुआ है। रामायण और महाभारत के अलग-अलग जो दृष्टांत हैं उनको गीतों के माध्यम से गाया जाता है। कि जैसे कि भाई आपका महाभारत में एक पर्व है जिसको कहा जाता है शांति पर्व। जैसे महाभारत पर्वों में डिवाइड है, रामायण जो है कांडों में डिवाइड है। जैसे बाल कांड सुना होगा, किष्किंधा कांड है, अयोध्या कांड है, लंका कांड है, सुंदर कांड है। वैसे ही महाभारत में भी अलग-अलग पर्व है। तो इसमें जो बहुत महत्वपूर्ण पर्व है जिसको शांति पर्व कहा जाता है, और इस शांति पर्व में ही भगवान कृष्ण ने अर्जुन को ज्ञान दिया था, जिसको हम गीता कहते हैं, भगवत गीता। तो Bhagavad Gita is a part of Mahabharata. तो महाभारत के कोई दृष्टांत को या महाभारत के कोई भी तरह के चित्रण को जब गायन के माध्यम से गाया जाता है बुंदेलखंड क्षेत्र में, या रामायण का कोई भी जो खंड है या कांड है उसको जब आ, मतलब उस जो भी वहां पे घटनाएं हुई हैं कि भगवान राम जो है वन में जा रहे हैं या वन से जो है सीता जी को ढूंढने जा रहे हैं या लंका जा रहे हैं या रावण का वध कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों का बोला जाए कि जो भी स्टोरीज हैं उनको गीत के माध्यम से जब गाया जाता है बुंदेलखंड में, तो उस गायन को बेराइटा गायन कहा जाता है। तो ये गायन कौन सा बन जाता है? बेराइटा गायन। तो बेराइटा गायन एक दो बार प्रीलिम्स में पूछा जा चुका है कि बेराइटा गायन किससे जुड़ा हुआ है। तो भाई बुंदेलखंड का गायन है जिसमें रामायण महाभारत से जुड़ी हुई चीजें होती हैं। रामायण जो है इसको लिखा किसने था? तो महर्षि वाल्मीकि जी ने लिखा हुआ है। इसके अलावा जो महाभारत है इसको महर्षि वेदव्यास ने लिखा है। तो महर्षि वेदव्यास ने भी लिखा है इसको। इसी महाभारत का एक और नाम है, इसको जय संहिता भी बोला जाता है।
जय संहिता और एक और नाम इसका शत सहस्त्र संहिता। शत का मतलब होता है हंड्रेड, सहस्त्र का मतलब होता है थाउजेंड। इसको करेंगे तो वन लाख आ जाएगा। तो एक लाख श्लोक वाला ग्रंथ है क्या आपका महाभारत। तो महाभारत के दृष्टांतों का, कहानियों का जब गायन के माध्यम से प्रचलन होता है या गा, उसका गायन होता है तो उसको कौन सा गायन कह देते हैं? बेराइटा गायन। बुंदेलखंड के अंदर ये बहुत गायन प्रसिद्ध है। ठीक है, तो यहां तक बात समझ में आ रही होगी। बढ़ते हैं अगले गायन के ऊपर। अगला गायन है जिसको कहा जाता है दीवारी गायन। तो दीवारी गायन जो होता है, ये दीवारी गायन मैंने आपको कल दिवाली नृत्य भी बताया था, जो दिवाली के अगले दिन कौन सी जाति करती है, अहीर या कई निम्न जातियां करती हैं। तो बताया जाता है कि दिवारी गायन क्या होता है कि दिवारी गायन में जो अहीर जाति के लोग होते हैं वो घर घर जाते हैं और भिक्षा मांगते हैं। ऐसा प्रचलन हुआ करता था पहले। तो भिक्षा मांगते हुए जो गायन किया जाता है अहीर जाति के द्वारा, कबीलियाई जातियों के द्वारा, जो निम्न जातियां होती हैं उनके द्वारा ये जो है भिक्षा मांगी जाती है दिवाली के अगले दिन। जो आपका लक्ष्मी पूजन हो जाती है, लक्ष्मी पूजन के अगले दिन जिसको गोवर्धन पूजा भी कहा जाता है। तो कार्तिक मास की जो अमावस्या के बाद जो प्रतिपदा आती है उस दिन कौन सा गायन किया जाता है? दिवाली गायन। दिवाली के अगले दिन होता है। इसी में मैंने आपको कल एक नृत्य भी बताया था, पाई डंडा नृत्य कहा जाता है, अहिराई नृत्य कहा जाता है। वही नृत्य की बात हम यहाँ पर भी कर रहे हैं, लेकिन वो नृत्य में जो गायन होता है उस गायन को देवारी गायन कहा जाता है। तो कार्तिक माह में ये गायन किया जाता है। इसके बाद देखिए हरदौल की मनौती। हरदौल की मनौती की अगर हम बात करें तो हरदौल की मनौती में मैंने आपको हरदौल की कहानी पहले भी सुनाई हुई है। तो हरदौल की कहानी जो है, जब मैंने आपको बुंदेला पढ़ाए थे तो जिन्होंने नहीं सुनी है वो बुंदेला वाला लेक्चर भी जरूर देख लीजिए। उसमें सारे बुंदेलास के जितने रूलर्स हैं फ्रॉम द वेरी बिगनिंग मैंने आपको पंचम सोहन पाल से बताया था, अर्जुन पाल, वीर पाल, सोहन पाल, और उसके बाद जो है आगे चलकर हमारे रुद्र प्रताप बुंदेला हुए, फिर भारती चंद, मधुकर शाह, इंद्रजीत हुए हैं। भारती चंद के बाद ही आपका वीर सिंह देव बुंदेला, राम शाह हुआ। इसके बाद जो है जुझार सिंह, और जुझार सिंह का ही एक भाई था जिसका नाम हरदौल था। तो बुंदेला वंश जब मैंने आपको पढ़ाया था, जिनको कहानी नहीं पता है उनको फिर से सुना दे रहा हूं, ध्यान से सुन लीजिए। तो बुंदेला वंश में एक शासक हुए जिनका नाम क्या था? जुझार सिंह।
जुझार सिंह जो थे वो किसके बेटे थे? वीर सिंह देव बुंदेला के बेटे थे। और इन्हीं का जो भाई था वो कौन था? हरदौल था। तो जुझार सिंह को बताया जाता है कि जुझार सिंह जब शाहजहां के साथ जो है इनको दक्षिण की युद्ध में जाना पड़ा था तो हरदौल जो है थे दीवान बनाए गए थे। और दीवान बनने पर मतलब दीवान को ही राजा के तौर पर, अगर राजा उपस्थित नहीं होता, जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी दिया हुआ है कि if president is not present, अगर प्रेसिडेंट किसी भी तरीके से मौजूद नहीं है, उसकी तबीयत खराब है, वो विदेश गया हुआ है, तो जितने भी राष्ट्रपति के कार्यभार होते हैं वो उपराष्ट्रपति संभालता है। और अगर उपराष्ट्रपति भी नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को संभालना पड़ता है, जिसमें हमारे एक पहले जो चीफ जस्टिस थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह, वो जो थे चीफ जस्टिस होते हुए प्रेसिडेंट के पद पर भी काम किया था। तो ऐसे ही क्या होता था उस समय राजा महाराजा भी अगर युद्ध लड़ने जा रहे हैं, कहीं दूसरी जगह जा रहे हैं, तो राजपाट की संभालने के लिए दीवान को दे दिया जाता था। तो हरदौल जो है कई वर्ष मतलब महीनों तक राजा के तौर पर कार्य कर रहे थे। तो बताया जाता है कि जब जुझार सिंह आया तो जुझार सिंह के सेवकों ने इनके कान भर दिए थे कि भाई जो जुझार सिंह की पत्नी है उनके अवैध संबंध हैं किसके साथ? हरदौल के साथ। तो हरदौल की जो है यहाँ अग्नि परीक्षा होती है और जुझार सिंह कहता है अपनी पत्नी को कि हरदौल को जहर दे दो। ये बात जो है हरदौल को उनकी भाभी बताती भी है, लेकिन उसके बाद भी वो उनकी अग्नि परीक्षा रहे, उनकी शुद्धता के लिए खुद जहर पी लेते हैं। तो इसलिए बुंदेलखंड में हरदौल को देव समान पूजा जाता है। हरदौल जो है वहाँ के देव समान है और जो जुझार सिंह है उनको बुंदेलखंड का कलंक कहा जाता है, दाग कहा जाता है, तो इनको कलंक कहा जाता है। तो उसके बाद हरदौल की जो है वहां पर काफी मान्यता है। एक कहानी मैंने आपको और सुनाई थी कि भाई जो जुझार सिंह की बहन थी जिनका नाम था कुंजा देवी, कुंजा देवी की जब बेटी की शादी होती है तो भाई जो होता है, मामा जो होता है वो भात भरता है। तो ये तो मर गए थे क्योंकि इनको जहर दे दिया गया था। तो कुंजा देवी जुझार सिंह के पास आती है कि भाई मेरी बेटी की शादी में आप भात भरने आओ। लेकिन ऐसी मान्यता रहती है कि सब जो है हरदौल को बहुत अच्छा मानते हैं। तो जुझार सिंह जो है कह देता है कुंजा देवी को कि जाओ और हरदौल से बोल दो कि वो भात भर दे। तो उससे काफ़ी जो है खेद होता है उनको और हरदौल की जो समाधि होती है उस पर जाकर रोती हैं इनकी बहन। तो बताया जाता है उस शादी में हरदौल आते हैं, दिखते नहीं है किसी को और उनका भात भरा जाता है। तो उसके बाद बुंदेलखंड में मान्यता है कि भाई हरदौल को हर जगह पूजा जाता है। तो हरदौल की मनौती जो है हरदौल के लिए जो गायन किया जाता है क्योंकि वो वहाँ के लोक देवता हैं तो इसलिए बहुत ज़्यादा पूजा जाता है। तो हरदौल की मनौती भी क्या है बुंदेलखंड के अंदर एक बहुत ही फेमस जो है गायन है और हरदौल को देव समान वहां पूजा जाता है। तो उनके लिए जो गीत गाए जाते हैं उनको कहा जाता है हरदौल की मनौती। तो इनका दतिया में बहुत ही बड़ा विशाल एक समाधि भी बनाई गई है, साथ साथ ओरछा में भी पूजा जाता है। तो बहुत पूरा बुंदेलखंड में हरदौल के लिए काफी ज्यादा जो है प्रबंध किए जाते हैं। नहीं, शादी का पहला जो इनविटेशन है वो राजा राम सरकार को जाता है, दूसरा हरदौल को जाता है। तो हरदौल जो है लोक देवता है, भगवान राम जो है वो पूरे क्षेत्र के देवता हैं, तो राजा राम सरकार को सबसे ज्यादा पूजा जाता है, फिर हरदौल को पूजा जाता है।
सर शुक्ल पक्ष पहले होता है या कृष्ण पक्ष? पहले कृष्ण पक्ष आता है, कृष्ण पक्ष के बाद शुक्ल पक्ष आता है। पहले कृष्ण पक्ष आता है, उसके पंद्रह दिन होते हैं, उसके पंद्रहवें दिन को आप अमावस्या कहते हैं, उसके बाद शुक्ल पक्ष चालू होता है और शुक्ल पक्ष का अंतिम दिन जो है पूर्णिमा होती है और पूर्णिमा जिस दिन खत्म होती है उससे अगले दिन नया जो है महीना चालू हो जाता है। ठीक है, इसके बाद देखिए अगला गायन है जगदेव का पुवारा। जगदेव का पुवारा जो है ये भी बुंदेलखंड में बहुत ही फेमस गायन है और ये जो है देवी की पूजा के लिए होता है। मतलब जो नौ दुर्गे होती हैं या नवरात्रि होती हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा ये जगदेव का पुवारा गाया जाता है। तो देवी पूजा से जुड़ा हुआ है, शक्ति पूजा से जुड़ा हुआ रिलेटेड है, तो उनके लिए जो गायन समर्पित होता है उसको कौन सा गायन कह देते हैं? जगदेव का पुवारा। तो जगदेव का पुवारा इस तरीके से रिलेटेड रहता है। तो यहाँ पर हमने जो है कुछ जो है गायन देख लिए। तो कौन कौन से गायन देख लिए फटाफट देख लेते हैं। तो लोक गायन में सबसे पहला आला गायन। आल्हा के लिए आला कौन? तो परमार्दी देव चंदेल के ही सेनापति या सामंत हुआ करते थे। आला खंड लिखा जगनिक ने और उनके लिए बुंदेलखंड में गाया जाने वाला आला गायन। दूसरा कौन सा है? भोला गीत, भगवान शिव को समर्पित है और ये जो है सावन के महीने में भोला गीत गाया जाता है, इसको बाम्बुलिया लमटेरा कहा जाता है। तीसरा गायन है फाग गीत, फागुन के महीने में बहुत सारे क्षेत्रों में बघेलखंड, बुंदेलखंड, निमाड़, मालवा सभी जगह गाया जाने वाला जो फाग के समय गीत है उनको फाग गायन कहा जाता है। इसके बाद बेराइटा गायन, रामायण और महाभारत के वृत्तांतों को गायन के रूप में गाया जाने वाला जो है उसको बेराइटा गायन कहा जाता है, बुंदेलखंड के क्षेत्र में प्रसिद्ध है। इसके बाद देवारी गायन, दिवाली के अगले दिन अहीर जाति के द्वारा गाया जाता है और इसमें जो है बहुत ज्यादा क्या किया जाता है, तो इसके अंदर जो है जो निम्न जातियां होती हैं वो दिवाली में लोगों के घर घर जाके भिक्षा मांगती है, इस तरह का गायन होता है, दिवाली गायन कहलाता है। इसके बाद हरदौल की मनोती बुंदेलखंड के देव लोक देव के रूप में प्रसिद्ध है हरदौल, और कलंक के रूप में जाना जाता है जुझार सिंह, वहां पर उनकी काफी पूजा होती है, हर शादी में उनको इन्वाइट किया जाता है कि आज भी जो है हरदौल आकर भात भरेंगे। इसके बाद जगदेव का पुवारा शक्ति को समर्पित है, नौदुर्गा कुंवार की या फिर अश्विन माह की या चैत्र की जो नवरात्रि होती है उनमें भी गाया जाता है, देवी को समर्पित है, शक्ति को समर्पित है। इसके बाद बढ़ते हैं हम किसके ऊपर? ड्रामा के ऊपर। ड्रामा को ही क्या कहा जाता है? नाटक। इसके लिए अलग अलग वर्ड चलते हैं, प्ले, नाट्य। तो हम पढ़ेंगे लोकनाट्य। तो बुंदेलखंड के एक एक टॉपिक होते जा रहे हैं, आंसर राइटिंग धीरे धीरे इसकी हमको करनी है ताकि हमारे टॉपिक्स अच्छे हो जाएं इस पे। तो लोकनाट्य मतलब फोक ड्रामा। वैसे एमपी का जो फोक मतलब एमपी का जो ड्रामा है, स्टेट ड्रामा जिसको कहा जाता है, राजकीय नाट्य जो है वो है माच, और माच मालवा में होता है। लेकिन हमें कुछ पढ़ने हैं जो बुंदेलखंड में भी होते हैं। तो बुंदेलखंड में सिर्फ तीन होते हैं, इन तीनों पर ही फोकस करना है। इतने तीन पढ़ लेंगे तो आपके काम हो जाएगा।
इंस्ट्रूमेंट भी होते हैं, बिल्कुल इंस्ट्रूमेंट होते हैं यूज, लेकिन ऐसा आपको अलग से कोई नहीं आएगा कि भाई कौन से ढोलक का इस्तेमाल किया जाता है, जहांगीर का इस्तेमाल किया जाता है, तो ऐसी कई चीज़ें होती हैं, लेकिन अलग से इस पर क्वेश्चन नहीं आएगा। आपको जो है गायन पे आएगा, नाट्य पे आएगा, उत्सव पर आएगा और उनके जो है चित्रकला पे इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इनको आप जरूर लिखिए। तो देखिए सबसे पहला होता है बुंदेली स्वांग। देखिए स्वांग रचना ही होता है किसी चीज का जो है मतलब एक्टिंग करना, स्वांग का मतलब ही होता है एक्टिंग करना। तो बुंदेली स्वांग मतलब स्वांग से ही समझ सकते हैं आप कि क्या हो गया, तो ये ड्रामा है, ये प्ले है। तो भाई जो बुंदेली स्वांग है इसमें होता क्या है, तो बुंदेली स्वांग में बताया जाता है कि एक प्ले है जो बुंदेलखंड में किया जाता है। बुंदेली है तो बुंदेल स्वांग तो हो ही गया। अब इस ये चीज कब होती है, तो बताया जाता है कि जब राई का नृत्य होता है, राई मैं आपको पढ़ा ही चुका हूं, राई का नृत्य किस जाति के द्वारा किया जाता है ये जल्दी से बताइए, और हाल ही में पद्मश्री राई से किसको दिया गया था, कमेंट सेक्शन में जल्दी से इसका आंसर दीजिए कि राई में हाल ही में Madhya Pradesh से किसी व्यक्ति को पद्मश्री दिया गया 94 इयर्स की एज में, चौरानवे वर्ष की आयु में उनको क्या मिला है, पद्मश्री मिला है। तो राई से वो व्यक्ति कौन सा जुड़ा हुआ है उसका आंसर करना है आपको। और राई में क्या होता है, जब राई नृत्य चल रहा होता है तो उसके बीच में जो ब्रेक होता है, जो विश्राम होता है, तो उस विश्राम में कुछ देर के लिए क्या किया जाता है, ड्रामा किया जाता है। तो लोक नाट्य है ये, जो कब किया जाता है, विश्राम के क्षणों में। मतलब आपका राई देखने आए हैं लोग, और राई करते करते जब ब्रेक हुआ तो उस ब्रेक में एक कोई भी ड्रामा करके दिखा दिया गया, तो उस ड्रामा को क्या कहा जाता है, तो उस ड्रामा को बुंदेली स्वांग कहा जाता है। बिल्कुल सही आकाश का, बेड़िया जो है जाति करती हैं और जो करती हैं उनको फीमेल्स, उसको बेड़नी कहा जाता है। इसके अलावा राम सहाय पांडे को हाल ही में पद्मश्री दिया गया था रामनाथ कोविंद जी के द्वारा, बेड़नी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही, सभी के आंसर सही है, कल्पना, आदि, आकाश, सभी लोग आंसर सही दे रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। ये चीज़ें आपको याद हो जाएंगी तो एग्जाम्स में लिखने में क्या दिक्कत होगी। तो इसलिए जो है पढ़ाई को इस तरीके से मत लीजिए कि एकदम रट्टा मारना है आपको, चीज़ों को समझते चलिए, देखते चलिए, धीरे धीरे इन्वॉल्व होते चलिए। जितना इन्वॉल्व रहेंगे, बार बार चीज़ों को पढ़ते रहेंगे, आपके दिमाग में अपने आप आ जाएगी। बिल्कुल सागर से बिलोंग करते हैं, तो याद रखेंगे भाई जो हमारे यहाँ राई नृत्य होता है, राई नृत्य के बीच में कुछ ना कुछ ब्रेक मिलता होगा, तो उन ब्रेक के बीच में छोटे छोटे नाटक दिखाए जाते हैं, उनको बुंदेली स्वांग कहा जाता है। इसके बाद देखिए खम्ब स्वांग। खम्ब स्वांग भी बहुत प्रसिद्ध है बुंदेलखंड का, और इसमें ध्यान रखिए कि होता क्या है कि ये खंब स्वांग में खंबा होता है, एक खंब को गाड़ा जाता है बीच में। जैसे ये लोग नाच रहे हैं तो देख रहे होंगे यहाँ पर एक खंबा लगाया गया है, इस खंबे के आसपास क्या होता है, ये घूमते हैं और जो है ये गायन करते हैं, कुछ गाते भी हैं और स्वांग भी रचते हैं। स्वांग का मतलब एक नाटक करते हैं जिसमें खंबे के आसपास घूमकर ये किया जाता है, इसलिए इसको बोल दिया जाता है खंब स्वांग। और ये कब किया जाता है, तो ये आपका कोरकू जनजाति के द्वारा किया जाता है। कोरकू ट्राइब जो है, देखिए यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, जो कोरकू ट्राइब है इसका जो क्षेत्र है वो Madhya Pradesh में देखा जाए तो थोड़ा सा दक्षिणतम वाले भाग में रहते हैं। ये हो गया इधर वाला बुरहानपुर, खंडवा वाला जो है बैतूल, इन वाले क्षेत्र में कोरकू जनजाति ज्यादा रहती है। लेकिन कोरकू जाति के द्वारा बुंदेलखंड के क्षेत्र में जो है ये खंब स्वांग रचाया जाता है और ये जो है काफी लंबा चलता है। इसको बताया जाता है कि नवरात्रि से चालू हो जाता है, कुंवार माह की जो नवरात्रि है उससे चालू होकर दिवाली जो होती है कार्तिक माह तक, तो मतलब कार्तिक तक चलता है। कब से? नवरात्रि से। तो अश्विन माह की नवरात्रि से आपका दिवाली के बीच में एक खंबे के आसपास घूमते हुए जो स्वांग रचा जाता है, खंबा बीच में गाड़ा जाता है, उसके आसपास स्वांग किया जाता है। किस जाति के द्वारा? तो कोरकू ट्राइब जो है एमपी की, उसके आसपास किया जाता है। नहीं आकाश, इसे पोल डांस नहीं बोलेंगे हम इसको, पोल डांस अलग चीज होती है, ये खंब स्वांग है, ये कोई डांस नहीं है। उसके आसपास एक्टिंग की जाती है, एक ड्रामा किया जाता है, उसको कहा जाता है। बिल्कुल वहां रहती है, लेकिन ये कोरकू जाति के द्वारा बुंदेलखंड के क्षेत्र में भी किया जाता है। इसको क्या बोलेंगे आप? खंब स्वांग कहेंगे। इसके बाद देखिए नौटंकी। नौटंकी बुंदेलखंड के क्षेत्र की बहुत ही फेमस चीज है। तो बुंदेलखंड में क्या होता है, कोई भाई सोशल प्रॉब्लम है, सोशल प्रॉब्लम का मतलब मान लिया जाए कोई दहेज प्रथा के ऊपर या नशे विमुक्तिकरण के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, तो ऐसे जो सामाजिक मुद्दे होते हैं उन सामाजिक मुद्दों को लेकर एक जो है नाटक किया जाता है, जिसमें समाज में क्या भेजा जा सके, अवेयरनेस लाया जा सके, जागरूकता फैलाई जा सके, इस तरीके से किया जाता है कि भाई लोग जो हैं अलग-अलग विषयों के प्रति जो है वो जागरूक हों, अपने जो है अधिकारों को समझे। तो इस तरीके से लोकल लोगों को, क्योंकि आम जगहों पे जैसे मूवीज़ आप लोग देखते हैं या कोई वेब सीरीज देखते हैं तो उससे काफ़ी आप प्रभावित हो जाते हैं, आपको वो काफ़ी ज़्यादा जो है इफेक्ट करती है कि भाई उसकी स्टोरी लाइन जो होती है वो कहीं ना कहीं आप एक्सेप्ट करते हैं कि ये भी एक समाज की चीज़ है जो हमसे अनछूती रह गई थी। तो ऐसी चीज़ों को गाँव के स्तर पर तो कोई नेटफ्लिक्स नहीं देख रहा है, कोई भी तरह से आज आप नेटफ्लिक्स देख पा रहे हैं या मूवीज़ जाकर देख पाते हैं, तो गांव के छोटे-छोटे जगहों पर वो नौटंकियाँ ही होती हैं और नौटंकियों में वहाँ पर शिक्षाप्रद जो सामाजिक मुद्दे होते हैं उनको उठाया जाता है और लोगों को सिखाया जाता है। तो ये भी याद रख लेंगे। ये तीन स्वांग है जिसमें हमने सबसे पहला कौन सा देखा, बुंदेली स्वांग, तो बुंदेलखंड में होने वाला, राई के ब्रेक्स के बीच में विश्राम के क्षणों में किया जाने वाला बुंदेली स्वांग। कोरकू जनजाति के द्वारा किया जाने वाला खंब स्वांग बुंदेलखंड में, और ये खंबे के आसपास किया जाता है किस महीने से, तो आपका जो नवरात्रि से लेकर कार्तिक माह के बीच में, दिवाली के बीच में ये किया जाता है। इसके बाद नौटंकी सामाजिक विषयों के ऊपर जो है समाज में एक जागरूकता फैलाने के लिए, सोशल अवेयरनेस लाने के लिए अलग-अलग विषयों को लेकर नौटंकी की जाती है। इसके बाद देखिए तो हम थोड़ी सी चित्रकला पर भी बात कर लेते हैं। तो चित्रकला जो होती है इसको पेंटिंग कहा जाता है। तो बुंदेलखंड के आपके पास क्या-क्या चीजें आ गई हैं तो देख लीजिए, यहाँ पर ही मैं कंक्लूड कर रहा हूं। तो आपके पास बुंदेलखंड के आपने उत्सव पढ़ लिए हैं, फेस्टिवल्स को पढ़ लिया है, ये मैं पढ़ा चुका हूं। यहाँ के डांस पढ़ लिए हैं, नृत्य पढ़ लिए हैं। इसके अलावा सॉन्ग्स को देख लिया हमने, सॉन्ग्स मतलब गायन को देख लिया। गायन के साथ साथ यहाँ के आपने जो है ड्रामा देख लिए, नाट्य देख लिए, और बुंदेलखंड की चित्रकला अभी आप देख लेंगे। तो चित्रकला पेंटिंग्स, तो बुंदेलखंड के आर्ट एंड कल्चर वाला जो पार्ट है उसमें मेजर पोर्शन मैंने आपको करा दिया है। इसके अलावा इसमें एक आर्किटेक्चर बचता है कि आर्किटेक्चर मतलब स्थापत्य कौन-कौन सी है। तो स्थापत्य के ऊपर जो है MPPSC के लिए आप क्या-क्या पढ़ाएंगे सर? MPPSC के लिए मोस्टली जितने टॉपिक्स हैं आपका, जिसमें एमपी का पोर्शन हो गया, History का पोर्शन हो गया, Geography का पोर्शन हो गया। एमपी देखिए पूरा पढ़ाऊंगा मैं। इसके अलावा मैं साथ में साइंस भी मेरे सेशन चल रहे हैं, तो उन चीज़ों से आप वहाँ पर जो है मेंस का कोर्स कवर कर सकते हैं। दूसरा मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी पढ़ाता हूँ ट्यूसडे के दिन, तो वहाँ से भी चीज़ें कवर हो सकती हैं। और उनको जो लगेगा, आप, मैंने इसलिए बोला हुआ है इस सेशन में हमारे पास एक फ्लेक्सिबिलिटी है, लिबर्टी है, हम अभी कुछ एमपी के टॉपिक्स पढ़ेंगे, लेकिन साथ साथ आगे चलकर जो भी लगता है आपको कि सर ये टॉपिक में दिक्कत आ रही है या अभी भी कोई दिक्कत एमपी के टॉपिक्स में आ रही है, तो शुरुआत में मैंने थोड़ा सा एमपी उठाया हुआ है, तो एमपी के टॉपिक्स कई दिनों से मैं नहीं पढ़ा पा रहा था, तो इसलिए जो है दूसरे सेशंस में एंगेज थे हम लोग। तो अब जो है ये एमपी के लिए डेडिकेटेड है, तो इसमें एमपी पढ़ेंगे। Geography के लिए भी मैं अलग से सेशन ले रहा हूँ जिसमें इंडियन Geography हमारा चल रहा है, इसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी चल रहा है, और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में सुबह आठ बजे मेरी क्लास रोजाना रहती है, तो वहां पर भी चीज़ें हो रही हैं। और एमपी के जो मेंस के सिलेबस में जो जो चीज़ें लग रही हैं, जैसे कई बच्चों ने मुझे सजेशन दिया कि सर पेपर वन की यूनिट फाइव करा दीजिए या पार्ट बी की यूनिट फाइव करा दीजिए, जी I S G P S, तो वो भी मेरे दिमाग में है, तो मैं सारी चीज़ों को उसके साथ कराता रहूँगा।
थैंक यू समर, बहुत अच्छी बात है अगर आप लोग शुरू से फॉलो कर रहे हैं तो। बस फॉलो करने के साथ साथ जो चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ उन चीज़ों को भी बहुत अच्छे से करते रहिए। और जो भी चीज़ें देखिए यहाँ पर मैंने मैंने वही कहा है कि ऐसा नहीं है कि बस कोई सेशन ऐसा चालू हो गया है कि जिसमें बस कोई भी टॉपिक खाना पूर्ति होती रहेगी कि आपको बस पढ़ा दिया गया फिर आपको वो समझने आए या नहीं आए, वो चीज़ें नहीं है। जो लग रहा है कहीं पे भी लग रहा है कि आपको ये चीज़ों में दिक्कत आ रही है, वैसे तो बहुत सिंपल टॉपिक्स अभी हम कर रहे हैं, कुछ आगे टफ भी टॉपिक्स आपको लगते हैं तो उन पर भी मैं चीज़ें लेकर आऊँगा। पहले एनसीईआरटी पढ़ा था आपका, अच्छा अच्छा, हाँ आदि देखो एमपी की Geography कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। अभी देखो मान लो अभी मेरी क्लास ये चौथा या पांचवा सेशन ही हुआ है, मैंने जो है प्रीलिम से पहले जो Study iq IAS वाला जो मेन चैनल है उस मेन चैनल पे मेरे लगभग 60-70 वीडियो आपको एमपी के मिल जाएंगे। उसमें मैंने बघेल पूरे पढ़ाए हुए हैं, बघेल डायनेस्टी पढ़ाई हुई है, परमार डायनेस्टी पढ़ाई हुई है, भोपाल डायनेस्टी पढ़ाई हुई है। इसके अलावा उसी के अंदर मैंने कलचुरियों को भी कवर किया हुआ है। आपके Madhya Pradesh के आंदोलन है जैसे कि आपका महाकौशल आंदोलन है, सीहोर विद्रोह है, इनको कवर किया हुआ है। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्रियों को पढ़ाया हुआ है, Madhya Pradesh के हाई कोर्ट्स को पढ़ाया हुआ है, नर्मदा नदी के ऊपर मैंने लेक्चर लिया हुआ है, चंदेलों के ऊपर भी जो है पढ़ाना है मुझे। इसके अलावा चंबल रिवर पढ़ाई हुई है, नर्मदा रिवर पढ़ाई हुई है, विंध्याचल, सतपुड़ा, बहुत सारे सेशंस मैं ले चुका हूं। तो मैंने इसमें इसलिए वही सेशन लिया कि अगर कोई पुराना बच्चा भी मेरे से अभी इन सेशंस में जुड़ रहा है तो हम यूनिक टॉपिक्स लें। आप पेट को आ, योजनाएं करवा दीजिए, याद नहीं होती हैं। बिल्कुल योजनाओं के ऊपर भी हम बात करेंगे। बिल्कुल मैंने बोला ना ये ओपन जो है सेशन है, इंटरेक्शन होगा हमारा। जो जो टॉपिक्स लग रहे हैं कि इनमें टफ हो सकता है या इसमें दिक्कत आती है तो हम उस चीज़ को कैसे भी कोशिश करके सिंपल करेंगे। सर पहले एनसीईआरटी पढ़ें या आपका साथ में पढ़ें? देखिए एमपी की जो चीज़ है, आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे भी तो भी फ़ायदा होगा। मैंने जैसे साइंस भी पढ़ाना स्टार्ट किया तो मैंने एकदम बेसिक से माना है कि जिनको नहीं आता है उनके लिए उस तरीके से स्टार्ट किया है। अच्छा, रिवर्स वाला भी उस प्लेलिस्ट में देखा जाए तो आप ए, कभी आपको टाइम मिले आप लोगों को तो आप इसी चैनल की प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो एक नीचे थोड़ा सा नीचे जाकर आपको मिलेगी MPPSC, उसमें देखेंगे तो मेरे पुराने टॉपिक्स भी आपको मिल जाएंगे। MPPSC का सेशंस जो है उसमें मैंने किए हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और देखो ऐसा नहीं है कि जो मैं पहले पढ़ा चुका हूं उनको मैं नहीं पढ़ाऊंगा, वो तो मैंने पढ़ाए हुए हैं उस समय पॉइंट ऑफ टाइम से, कई चीज़ों में एनालिसिस प्रीलिम्स के हिसाब से भी हुआ था। अभी हम ये मेंस को लेकर चल रहे हैं तो मेंस ओरिएंटेड बहुत सारी चीज़ें हैं और लगता है आपको कि सर वो टॉपिक हमको फिर से पढ़ना है तो आप लोग यहाँ लिखेंगे तो मैं फिर से पढ़ा दूंगा। एमपी का क्लाइमेट करवा दीजिए सर। बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप लोगों की जितनी बात है, आदि ने मुझे Geography कहा है, कई बच्चों ने मुझे जे I S G P S वाला भी पार्ट कहा है, एमपी का क्लाइमेट, इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। हो सकता है तो अभी आ, आने वाले क्लासेस में मंडे तक ही ये सेशंस मैं कवर करूंगा, डोंट वरी। एमपी की Geography मेरा पूरे रडार में है और हम Geography जरूर करेंगे, डोंट वरी।
कोई बात नहीं है, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो लाइव सेशन में नहीं जुड़ पाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग जो है लेक्चर के बाद भी अगर कमेंट्स सेक्शन में तो चीज़ें आती हैं और मैं देख ही सकता हूँ उनको, तो आप वहाँ पे भी लिख सकते हैं। नोट्स बनाना ज़रूरी है या आपका पीडीएफ काफ़ी है? देखिए नोट्स मतलब मेरी पीडीएफ तो आप ले लीजिए, साथ साथ आप एक कॉपी ज़रूर बनाइए। ये सभी के लिए मैं बोल रहा हूँ, आप अपनी एक पर्सनल कॉपी रखिए, हर सब्जेक्ट को उसमें डिवाइड कर लीजिए। जैसे एमपी पढ़ रहे हैं तो एमपी की हिस्ट्री के सेक्शंस को थोड़ा सा अलग रखिए, Geography के सेक्शन को अलग रखिए, Polity को, Economy को, और syllabus अपने पास रखिए। सबसे पहला काम आज जाकर जितने भी बच्चे हैं उनके पास उनके डेस्क पर प्रीलिम्स का syllabus और मेंस का syllabus होना चाहिए। अगर मैं यहाँ क्लास में कुछ पढ़ा रहा हूँ तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे syllabus में है या नहीं। हम यहाँ पर जो है हमारा टाइम तो नहीं वेस्ट हो रहा है कि हम एक ऐसा टॉपिक पढ़ रहे हैं जो हमारे रिलेवेंस ही नहीं है। तो ये सबसे पहली चीज़ करिए। उसके बाद थोड़े थोड़े टॉपिक्स पढ़ाने के बाद मैं आपको खुद बताऊंगा कि ये चीज़ें कब आई हैं। वैसे मेंस राइटिंग में हर क्लास में दे रहा हूं कि आपको इसके ऊपर कुछ ना कुछ आंसर लिखकर आने और बहुत सारे बच्चे लिखकर भेज रहे हैं मेरे पास। मैं रोजाना कुछ ना कुछ बच्चों के आंसर्स जो है यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, तो बहुत सारे बच्चे भेज रहे हैं और जो नहीं भेज रहे हैं वो भी भेजना स्टार्ट करिए, बिल्कुल फ़ायदा होगा। तो ये चीज़ें हैं। तो थोड़ा सा इसको पेंटिंग्स को कवर कर लेते हैं, उसके बाद मैं क्वेश्चंस और ले लूंगा आप लोगों के। तो शुरू करते हैं चित्रकला के ऊपर। तो चित्रकला भी देख लेते हैं, Madhya Pradesh के बुंदेलखंड में कौन कौन सी चित्रकला होती है। तो बहुत ही सिंपल सी है, तीन चार जो हैं इसके अंदर हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले एक होती है जिसको कहा जाता है सुरैती। अब ये सुरैती क्या होती है? तो सुरैती जो होती है दिवाली के समय, देखिए बुंदेलखंड में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, अगर कोई बुंदेलखंड से जुड़ा होगा तो आप देखेंगे कभी भी पूजा होती है या कहीं पर भी वहाँ पे चौक पूरा जाता है। चौक पूरने का मतलब एक रंगोली सी बनाई जाती है जो आटे से मिलाकर बनाई जाती है। तो ये आटे से बनाई गई रंगोली को ही क्या कहा जाता है? सुरैती कहा जाता है। तो ये लक्ष्मी पूजन जो होती है दिवाली में, इस लक्ष्मी पूजन में कुछ इस तरीके से ऐसे अलग अलग स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं और इनके ऊपर जो है आपको आ, मतलब कलश रखा जाता है, फिर जो है वहाँ पर मतलब चित्र को विराजमान किया जाता है, मतलब केले के पत्ते के ऊपर, और पूजा की जाती है। तो ये जो चीज़ होती है उसके नीचे जो पेंटिंग्स होती हैं उन पेंटिंग को आप कौन सी पेंटिंग कहते हैं? सुरेती पेंटिंग। तो सुरेती पेंटिंग बुंदेलखंड में होने वाली बहुत ही महत्वपूर्ण पेंटिंग है। कब की जाती है? कार्तिक मास की अमावस्या के दिन जब आप लक्ष्मी पूजन करते हैं तो उस दिन जो पेंटिंग की जाती है उसको आप कौन सी पेंटिंग कहते हैं? सुरेती पेंटिंग कहते हैं। ठीक है, बात करते हैं अभी थोड़ी देर में, ये पेंटिंग्स कवर करते हैं, फिर मैं आपके सारे क्वेश्चंस ले लूंगा। तो देखिए पहली पेंटिंग आपको समझ में आ गई कौन सी होती है, सुरेती पेंटिंग। दिवाली के दिन, लक्ष्मी पूजा के दिन और बुंदेलखंड के क्षेत्र में बहुत ज्यादा इसको चौक पूरना भी कहा जाता है। सुरेती नाम याद रखेंगे syllabus के हिसाब से, एग्जाम में आएगा सुरेती या आपको चित्रकला में आती है तो वहां पर आप सुरेती चित्रकला लिख कर आएंगे कि सुरेती पेंटिंग इस Is very famous या very extensive foundly in the region of Bundelkhand and it usually happens on the occasion of Diwali during the Lakshmi Pujan. Second अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक और चीज होती है जो आपने पढ़ा था नौरता। तो नौरता गायन भी बताया है नौ नवरात्रि में जो होता है, या नवरात्रि में जो एक नृत्य होता है जो गरबा गरबी भी मैंने बताया था। तो उस नौरता के टाइम, नवरात्रि को ही नौरता कहा जाता है बुंदेलखंड में, तो नौरता जो था नृत्य होता है, तो उस समय भी एक पेंटिंग की जाती है, और वो पेंटिंग किसकी की जाती है, तो सुआटा नाम के एक राक्षस की की जाती है। तो इसी में नौरता चित्रकला या सुआटा चित्रकला, और इसमें क्या होता है तो एक राक्षस का चित्र बनाया जाता है, और ये राक्षस जो होता है इसके आसपास दो बच्चे भी बनाए जाते हैं। तो ये जो बताया जाता है कि सुआटा नाम का राक्षस छोटे बच्चियों को लेकर चला जाता था, तो उनसे बचाने के लिए जो है इसकी भी पूजा की जाती है। बाद में मैंने आपको पहले भी बताया माँ दुर्गा ने इनका वध कर दिया था। तो बुंदेलखंड में आज भी सुआटा का भी चित्र बनाकर पूजा की जाती है, और जो उसका चित्र बनाने की कला होती है उसी को मामूलिया कहा जाता है। तो आपको ये तीनों नाम से आ सकता है कि मामूलिया चित्रकला, सुआटा चित्रकला या नौराता चित्रकला। तो नौराता चित्रकला में सुआटा का चित्र बनाया जाता है, उसी चित्रकला को क्या कह दिया जाता है, मामूलिया कहा जाता है, जिसमें नींबू के पेड़ की टहनी भी ली जाती है और उनके ऊपर कपड़े बनाकर किया जाता है। तो ये एक और इंपॉर्टेंट पेंटिंग है नौराता पेंटिंग, या इसको आप मामूलिया पेंटिंग भी याद रखेंगे। ये तीनों ही नाम से आ सकता है। ये आपको एक चीज पता चल गई। तो एक पेंटिंग हो गई सुरैती, दूसरी पेंटिंग कौन सी हो गई मामूलिया पेंटिंग या फिर नौरता पेंटिंग, तीसरी होती है मोरते। अब ये मोरते क्या होती है, तो मोरते जो होती है इसको कहा जाता है आपका भित्ति चित्र होते हैं। ये ये शब्द आपको मिलेगा। अब भित्ति चित्र का मतलब क्या होता है, तो इन्हीं को इंग्लिश में कहा जाता है मुरल पेंटिंग्स होती हैं। मुरल पेंटिंग्स का मतलब, मुरल पेंटिंग्स का मतलब होता है जब आपने देखा होगा दीवारों के ऊपर अलग-अलग चित्रकला की जाती है, तो किसी दीवार के ऊपर जब बनाया जाता है तो उसको भित्ति चित्र या मुरल पेंटिंग्स कहा जाता है। बुंदेलखंड में एक बहुत ही फेमस चीज होती है जिसको कहते हैं मोरते। तो मोरते जो होता है, मोरते शादी के अवसर पर होता है, मतलब किसी का विवाह है तो विवाह होने पर किसी के घर के बाहर जो है दीवारों पर जो चित्रकला की जाती है, विवाह के अवसर पर, विवाह के अवसर पर बुंदेलखंड में होने वाली दीवारों पर चित्रकला जो होती है उसको कौन सी चित्रकला कहा जाता है, मोरते चित्रकला कहा जाता है। तो मोरते विवाह के समय होता है। लेकिन इसमें जो है एक और चीज याद रखेंगे कि भाई ये जो मोरते होता है ये विवाह के समय जिसके यहाँ भी विवाह होता है उनके घर के बाहर होता है। लेकिन आपने देखा होगा जब भी विवाह होता है तो एक मंडप बनाया जाता है, एक मंडप बनाया जाता है और इस मंडप के में ही जो है जो पाणी ग्रहण संस्कार होता है वो होता है। तो अगर उस मंडप के आसपास कोई चित्र बनाया जाए तो उसको मोरते नहीं कहेंगे। मोरते कहाँ कहेंगे? मोरते घर के बाहर दिखने वाले चित्रों को मोरते कहेंगे। और अगर मंडप के पास बनाया गया है अगर मंडप के पास मिला है तो उसको कहेंगे अग्रोहन। तो मंडप के पास मिलने वाले को अग्रोहन कहा जाता है। इसके अलावा जो मूर्तें हैं वो आपका मुरल पेंटिंग्स है, वॉल पेंटिंग्स है, सिंपल भाषा में समझने के लिए कि दीवारों पर होने वाली चित्रकला है। किस समय? विवाह के अवसर पर, शादी के अवसर पर होने वाली। स्कल्पचर नहीं होता, मूर, स्कल्पचर का मतलब होता है मूर्ति बनाना। ये तो क्या है कि दीवार के ऊपर पेंटिंग बनाना, दीवार के ऊपर मूर्ति थोड़ी बना रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज याद रखिए, ठीक, देख लीजिए। तो मूर्ति क्या हो रहा है? विवाह के अवसर पर दीवार के ऊपर बनाने वाला भित्ति चित्र और मंडप के पास वाला अग्रोहन हो जाता है। इसमें एक और शब्द मिलेगा आपको, या तो मोरीना मिलेगा या मोइना मिलेगा। अगर मोरते मिल गया तो मोरते विवाह के समय होगा, लेकिन मोरना मिल जाए या मोइना मिल जाए या मोरना मिल जाए तो मोरना जो होता है जंगल का मोर जो है, जंगल के मोर को, या मोर जो होता है, पिकॉक की बात कर रहे हैं, मोर का चित्र अगर जो है दीवारों पर बना दिया जाता है तो उसको मोर, मोरना या मोरेला ये भी कहा जाता है, मोरना, मोरेला। बिल्कुल मैं वही बोल रहा हूं, यहां से आपके 100% थ्री मार्कर क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और आपको बुंदेलखंड, निमाड़, हर साल आप देखिए, अभी जो नया सिलेबस आया है, मैंने कल भी बताया था, सिलेबस उठाइए, चौथी यूनिट देखिए, paper one part A unit number four topic number third, वहां पर दी हुई है आपको आपको पूरा आर्ट एंड कल्चर दिया हुआ है। तो कला संस्कृति आपके मेंस के सिलेबस में है, तो कभी आपको निमाड़ की संस्कृति आ रही है, कभी आपको बुंदेलखंड की संस्कृति आ रही है, कभी आपको बघेलखंड की आ रही है। तो अगर आपको इस साल बुंदेलखंड की आती है तो आपके पास फेस्टिवल्स हो गए, आपके पास डांस हो गए, आपके पास गायन हो गए, आपके पास नाट्य हो गए, आपके पास चित्रकला हो गई। तो चित्रकला में आप यही बता देंगे कि भाई कौन कौन सी चित्रकला, तो सुरेती चित्रकला, नौरता चित्रकला, सुआटा चित्रकला, मामूलिया चित्रकला, मोरटे चित्रकला। तो ये क्वेश्चंस इस तरीके से थ्री मार्कर में भी बन सकते हैं और इलेवन मार्कर में तो पूरा ही लिखना पड़ेगा। तो यहां पर जो है हमने बात करी मोरिना का, या इसी को मोरेला भी कहा जाता है। तो मोर इला भी आ जाए, मोइना भी आ जाए, मोर इना भी आ जाए, तो ये मोर का चित्र जब दीवारों पे बना दिया जाता है तो उसको मोरेला या मोर इना कहा जाता है। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण यहां पर पेंटिंग होती है जिसको कहा जाता है संजा फूली। ये संजा फूली निमाड़ में भी होती है, यहां पर भी होती है। तो सोलह दिन तक जो है महिलाएं, फीमेल्स जो होती हैं, वो आपका चित्रकला करती हैं। इसमें गोबर का इस्तेमाल भी किया जाता है और उसके आसपास जो है चित्रकला की जाती है, रंगोली सी ही होती है, सोलह दिन तक बनाई जाती है, इसको संजा फूली कहा जाता है। तो सांजा फूली भी एक चित्रकला है, मोरेला भी एक चित्रकला है, मोरते भी चित्रकला है, सुरेती भी चित्रकला है, नौराता भी चित्रकला है, मामूलिया, सुआटा, ये सारी चीजें यहाँ पर हैं।
Syllabus कहाँ से मिलेगा? कोई दिक्कत नहीं है, सिलेबस के लिए सीधे गूगल पे जाइए, गूगल पे सर्च करिए MPPSC main syllabus या MPPSC syllabus. आपको M P P S C dot N I C dot in, अभी MPPSC ने पुरानी जो वेबसाइट है उसको डिसकंटिन्यू कर दिया, नई वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे सिलेबस का सेक्शन दिया हुआ, सिलेबस में आपको नया सिलेबस मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिए। उस डाउनलोड में इंग्लिश में भी सिलेबस है, हिंदी में भी सिलेबस है, दोनों भाषाओं में सिलेबस मिल जाएगा, तो वहाँ से उस चीज़ को कवर कर लेंगे आप। इमेजेस हैं क्या सर? देखो इमेजेस में जब मैंने आपको खजुराहो पढ़ाया है तो खजुराहो में भी कई तरह की मूर्ति कला की बात करी हुई है हमने, तो वो मूर्ति कला जो है वो आपकी बुंदेलखंड में आ जाएगी। आर्किटेक्चर के ऊपर जो है मैं बात करूंगा अलग से, तो आर्किटेक्चर के ऊपर जो है मैंने वैसे खजुराहो अलग से पढ़ाया हुआ है, तो उस लेक्चर को भी देख लीजिएगा। नहीं आएंगी चीज़ें समझने मेंस राइटिंग में और कैसे होना चाहिए। अब एक क्लास होती है तो एक क्लास में लिमिटेड ही टॉपिक्स मैं पढ़ा सकता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं टॉपिक छोड़ दूंगा। आप लोग उस चीज़ को देखिएगा, नहीं आएगी चीज़ें तो आगे वाले सेशंस में हम उस पर भी बात कर लेंगे। तो आज हमने क्या क्या चीज़ कवर कर ली? आज हमने तीन चीज़ें कवर कर ली। आज हमने सबसे पहले गायन देख लिए, मतलब सॉन्ग्स देख लिए। जो आज की क्लास शुरू हुई थी वो कहाँ से शुरू हुई थी? वो यहाँ से शुरू किया था हमने, सॉन्ग से। तो यहाँ पर लोक गायन देखे, आला गायन, भोला गीत, बाम्बुलिया गीत, या इसी को जो है लमटेरा गीत भी कहा जाता है। फिर फाग गायन की बात करी, बेराइटा गायन, देवारी गायन, हरदौल की मनोती, जगदेव का पुबारा। फिर ड्रामा देखे, तीन ड्रामा पढ़े, बुंदेली स्वांग, खम्ब स्वांग और नौटंकी। इसके बाद पेंटिंग्स देखी, पांच पेंटिंग पढ़ा दी मैंने आपको, सुरैती, नौरता, मोरते और मोइना या मोरेला या संजाफुली, ये पांच तरह की पेंटिंग्स हैं। आप पेपर थ्री और फोर कंप्लीट करवा दीजिए। देखो थ्री तो चल ही रहा है हमारा, जो मॉर्निंग वाला सेशन हो रहा है सुबह आठ बजे, उसको देखिए आप। उसमें मैं तीन दिन बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ, दो दिन फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, एक दिन केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ, और तीनों ही तीस तीस नंबर के, मतलब नब्बे नंबर का जो पार्ट है हमारा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, वो वहां पर हो रहा है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जितने टॉपिक्स हैं जो आपके मेंस के सिलेबस में दिए हुए हैं, कुछ मैं पढ़ा चुका हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मैंने पढ़ा दिया है, मैंने रोबोटिक्स पढ़ा दिया है, मैंने जो है इसी में आपका जो achievements of Indians and science and technology में उस पर बात की हुई है, डीआरडीओ पर लेक्चर लिया हुआ है मैंने। तो ऐसा है कि जो आपके मेंस के टॉपिक हैं वो भी धीरे धीरे मैं वहाँ कवर कर ही रहा हूँ। तो इसके अलावा जो टेंथ यूनिट है, इन्वायरमेंट वाला पार्ट है, उस पर भी धीरे धीरे हम ये वाले पार्ट्स को खत्म करके वहाँ पहुँचेंगे। तो don't worry, वो भी चीज़ें होंगी। तो देख लेते हैं, कई बच्चों ने आंसर्स भेजे हुए हैं, तो ये जो है आप लोग से भी मैं एक्सपेक्ट करूंगा, आज बोला ही है मैंने और आप लोग भी भेजेंगे। तो देखिए राई डांस मैंने कल दिया था, राई डांस के ऊपर कुछ आंसर लिखकर भेजा है थ्री मार्कर में, थ्री पॉइंट है, बहुत ही अच्छा है कि बेड़िया ट्राइब के द्वारा होता है। Rai dance is mainly performed in Bundelkhand region, और इसको साथ में यह भी बताना है आपको कि स्टेट डांस है, Rai dance is the state dance of Madhya Pradesh. तो ये बहुत अच्छा आंसर लिखा है। फिर मोनिया डांस के बारे में बोला है, this dance is performed by men on Mauni Amavasya on the second day of the Diwali.
In the rural areas of Bundelkhand. तो देखिए मोनी डांस, जो मैंने मोनिया डांस कहा था कि कार्तिक मास में होता है, इसको जो है आपका धोबी जाति भी करती है और, और, और कई जातियों के द्वारा इसको किया जाता है। ये आंसर भी लिखकर भेजा है। रावला डांस के बारे में बताया गया है। इसके बाद देखिए राई नृत्य के बारे में, रावला नृत्य के बारे में, ये पॉइंट वाइज जो भी बच्चे लिख रहे हैं इनको ज़्यादा मार्क्स मिलने की संभावना रहती है, क्योंकि एग्जामिनर को जो है थोड़ा सा पैराग्राफ रीड करना आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो कोशिश करिए आप जो है इस फॉर्म में लिखिए कि आप जो है इसको पॉइंटर वाइज लिखने की कोशिश करिए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की प्लेलिस्ट, ठीक है, उसकी भी प्लेलिस्ट हम क्रिएट करवा देंगे। सर पीएससी में बायोलॉजी है, बिल्कुल बायोलॉजी है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और अच्छे आपको इलेवन ट्वेल्थ की बायोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। डायबिटीज इंसिपिडियस पे आ रहा है, सर्टोरी सेल पे आ रहा है, इस बार तो प्रीलिम्स में तक क्वेश्चन पूछ लिया गया है। ठीक है, तो देखिए ये आंसर फॉर्मेट मेरे को काफ़ी अच्छा लगा बच्चों ने जो भेजा था। इसके अलावा पुराने क्वेश्चंस भी भेज रहे हैं बच्चे, बुंदेलखंड के फेस्टिवल, चैत्र, सारे मंथ्स के नेम्स याद हो गए हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है सभी को। तो अभी जो है ये अच्छा अच्छी बात है, तीन चार दिन पहले ही मैंने आंसर आंसर राइटिंग कराना चालू की है और मैं मेल जब खोलता हूँ तो मेरे पास इतने सारे मेल्स होते हैं, तो ये मेरे लिए थोड़ा सा जो है मतलब मेरा काम तो बढ़ जाता है इसमें, लेकिन बहुत अच्छी बात है आप लोग आंसर्स लिख रहे हैं और कोई दिक्कत नहीं है। आप जितने लोग आंसर्स भेजेंगे सभी के आंसर्स मैं चेक करूंगा, जैसे भी भले मैं लेट नाइट भी रिप्लाई कर देता हूं, लेकिन मैं सारे आंसर्स चेक कर रहा हूं, तो डोंट वरी, आप लोग बस आंसर्स लिखिए। ये भी छत्रसाल बुंदेला के ऊपर, ओरछा के ऊपर क्वेश्चन लिखा हुआ था। तो आज का जो क्वेश्चन है वो आपको थ्री मार्कर में तीन क्वेश्चन दिए मैंने। पहला आपको आल्हा गायन लिखना है, दूसरा हरदौल की मनौती लिखनी है और तीसरा बुंदेली स्वांग लिखना है। तो ये तीनों आंसर मुझे चाहिए थ्री मार्कर्स में, और कहाँ भेजने हैं आपको, तो ये मेल आईडी है, इसको नोट कर लेंगे, Manish dot S at study I Q dot com. इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा किसी के कोई क्वेश्चंस हैं तो अब जो है क्वेश्चंस पूछिए, इस पर बात करते हैं। कोई भी दिक्कत आ रही है, कहीं पर भी कोई चीज़ आ रही है तो वो आप लोग अब पूछ सकते हैं, उस पर डिस्कशन करके फिर लेक्चर को। सर आप पढ़ाना बंद मत करना, बिल्कुल नहीं बंद करेंगे समर, डोंट वरी। देखा जाए तो मेरी क्लासेस कभी भी बंद नहीं हुई है, हो सकता है कोई सब्जेक्ट बंद हुआ हो, जैसे मेरी क्लासेस कंटिन्यूअस हैं, आप कोई भी दिन देख लीजिए, संडे को छोड़कर सारे दिन मेरी क्लासेस आ रही हैं। और इवन जो है मार्च से जब तक, जब से हमने सेशन शुरू किया था एमपी के लिए इस पर, तब से ही सारी चीज़ें कंटिन्यूअस है, तो डोंट वरी। और मैंने बोला हुआ है जो भी लगे आपको कमेंट सेक्शन ओपन है आप लोगों के लिए, उस पर आप पूछ सकते हैं। और कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए।
ठीक है, तो मुझे लग रहा है कि सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हुई होंगी और कोई भी तरीके की दिक्कत आएगी तो आप सेशन के बाद जो है लिख देंगे। How to make synopsis sir, notes become very lengthy for revision. Sir Telegram पर सर्च नहीं हो रहा है आईडी, आप मुझे मेल कर दीजिएगा, वहाँ पर मैं भेज दूंगा, डोंट वरी। हाँ, क्वेश्चन ये है कि सर नोट्स जो है वो काफ़ी लेंदी हो जाते हैं और उनको रिवाइज नहीं कर पाते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ है कि ये जैसे मैंने आपको कोई चीज़ पढ़ाई या आपने कोई बुक से पढ़ी, सबसे पहली चीज़ आप कोई भी टॉपिक है उसको पहली स्टेज में अच्छे से पढ़िए। अच्छे से पढ़ने का मतलब कि हमें हमारे दिमाग में समझ में आए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। अल्टीमेटली ऐसा ना हो कि बुक में लिखा है हमने वही का वही पढ़ लिया, आप उसको इतना रेलेवेंसी है कि मतलब उस पर समझ सकें कि हम ये क्या बोलना क्या चाह रहा है। कोई भी टॉपिक है, चाहे वो साइंस का टॉपिक है, चाहे वो हिस्ट्री का टॉपिक है, या कोई जीएस का सब्जेक्ट है, या इस भी टॉपिक की बात कर रहे हैं, तो उस टॉपिक पे समझ रखिए। और उस समझ के बाद आपको लगता है कि मैं इसको इस तरीके से याद रख सकता हूँ, तो उस टॉपिक को जो आपने लेंदी नोट्स बनाए उसके एक शॉर्ट नोट्स भी बनाइए कि जैसे कि मान लिया जाए कि आज आपने देखा कि भाई जैसे हमने आर्ट एंड कल्चर, तो आर्ट एंड कल्चर से हमें एक बार हिट होना चाहिए दिमाग में कि आर्ट एंड कल्चर में क्या आता है। या जैसे हम कोई रिवर सिस्टम पढ़ रहे हैं तो रिवर्स के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या रिवर्स बनाती हैं, रिवर्स वाटरफॉल बनाती हैं, रिवर्स पे कोई प्रोजेक्ट्स आता है, रिवर डेल्टा बनाती है, रिवर एस्चुरी बनाती है, ये हमें एटलीस्ट पता होना चाहिए कि रिवर के साथ क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। उन चीज़ों को आप शॉर्ट फॉर्म में लिखिए, फिर बता दीजिए कि भाई ये एक चीज़ है। जैसे मैंने रिवर्स का एग्जाम्पल ले लिया कि कोई भी एक्स वाई जेड आपने रिवर ले ली कि इंडस रिवर सिस्टम पढ़ रहे हैं आप, तो इंडस है, उसमें रावी है, ब्यास है, झेलम है, चिनाब है, तो इन पे कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं, जैसे कि आपका बगलिहार प्रोजेक्ट किसके ऊपर है, सलाल प्रोजेक्ट किसके ऊपर है, आपका भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट किसके ऊपर। तो ये चीज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए और वहां पर आप एक शॉर्ट फॉर्म में लिखिए। उसके एक लेंदी नोट्स होने चाहिए, लेकिन उन नोट्स से आपका एक बेसिकली जब आपको रिवाइज करना हो तो उन चीज़ों पर आप जाएं डायरेक्टली। रिवर्स के अंदर ये टर्मिनोलॉजी होती है, ये ड्रेनेज सिस्टम होता है, ये इसका जो है आपका अपवाह तंत्र होता है, इस तरीके की आपके पास टर्मिनोलॉजीज होनी चाहिए। कोई भी टॉपिक है तो उसके पहले आप कीवर्ड्स निकालिए कि भाई क्या क्या कीवर्ड्स हो सकते हैं इसके, उन कीवर्ड्स के बेसिस पर उनको रिवीजन नोट्स में इस्तेमाल करिए। अगला question sir, sir prepare start ही कर रहे हो तो कहाँ से स्टार्ट करें? स्टार्ट कर रहे हैं तो कोई भी सब्जेक्ट से आप स्टार्ट करिए। सबसे पहला जो मेरा सजेशन वही रहता है कि आप सिलेबस उठाइए, सिलेबस वाइज कोई यूनिट को टारगेट कर रहे हैं तो उस यूनिट को पकड़िए, उसके पीछे एक से दो नोट्स को रखिए, उसके बाद ज़्यादा लिटरेचर, ज़्यादा बुक्स, नोट्स के पीछे मत भागिए। एक बार नोट्स बनाइए, उन नोट्स में इतना स्पेस रखिए कि कभी आपको लगता है कोई नया पॉइंट मिला तो अपने पुराने नोट्स में उसको अपडेट कर लीजिए।
ऐसा नहीं हो कि आपने पुराने नोट्स बनाए, इसमें लगा कि ये सर ने तो बताया नहीं था या हमने कभी सुना नहीं था और अब जो है ये नया पॉइंट पता चला तो फिर से एक नए नोट्स बनाना चालू हो, हो जाएंगे आप, तो नोट्स ही बनाते रह जाएंगे साल भर। तो इसलिए जो आपके पास पुराने नोट्स हैं या कोई भी प्रिंटेड नोट्स भी हैं उनमें हाथ से लिख लीजिए या अपने आप से लिख लीजिए, लेकिन आप अपने हैंड रिटर्न बनाएंगे ना कोई भी चीज़ तो वो आपके दिमाग में ज़्यादा याद रहती है। ये एक प्रैक्टिकल चीज़ है, तो इस चीज़ को फॉलो करके देख लीजिए। और कोई दिक्कत लगती है तो रोजाना सेशन होगा, यहाँ पर क्वेश्चन और लेकर आ जाइएगा। अभी कोई दिक्कत होती है, मतलब पढ़ने में आज पढ़ा, कल पढ़ा, दो चार दिन पढ़ा, फिर लगा कि सर ये दिक्कत आ रही है, उसको फिर डिस्कस कर लेंगे, डोंट वरी। और जिनको टेलीग्राम ग्रुप नहीं मिल पा रहा, मेल आईडी पर जो है मुझे मेल कर देंगे, मैं वहां से जो है पीडीएफ्स प्रोवाइड कर दूंगा, डोंट वरी। तो होप सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। ऐसे पढ़ते रहिए, कोई भी डाउट आएगा उसको जो है कमेंट्स बॉक्स में जो है इंक्लूड कर देंगे। Thank you very much for watching this, have a great day.